Hello Friends, GS4 Competition में आप सभी का स्वागत है आज हम UP के Current Affairs को डिसकस करने जा रहे हैं हमारा पहला Question है किस राज्य सरकार ने हाल ही में एक मेगा विरिक्षार ओपन अभियान पौधे लगाओ परियावरन बचाओ को लॉंच करने का नड़नाय लिया है A. दिल्ली, B. बिहार, C. करनाटक, D. जारखन बताये Friends कौन सा आंसर होगा इसका इसका आंसर होगा A. यानि की दिल्ली हमारा दूसरा Question है केंद्र सरकार ने किस राज्य में आत्म निर्भर कारेक्रम के अंतरगत फूड पार्को के धाचा गत सुधार हेतु 4,000 कडोर रुपए की राशी मंजूर की है A. पिहार, B. पंजाब, C. करनाटक, D. तमिलनाडू बताये Friends कौन सा आंसर होगा इसका इसका आंसर होगा C. करनाटक तीसरा क्वेस्चन है हमारा केंदर सरकार ने भारत बॉंड स्कीम को किस तारीक से फिर से शुरू करने की घुशना की है A. 14 जुलाई, B. 25 जुलाई, C. 15 अगस्त, D. 25 सितंबर बताये Friends कौन सा आंसर होगा इसका इसका आंसर होगा A. 14 जुलाई हमारा चौथा क्वेस्चन है भारत में कोरोना वाइरस, COVID-19 के सबसे बड़े स्पताल के वाड के नाम हाल ही में किसके नाम पर रखने की घुशना की गई है A. पुलवामा में शहीद सैनिकों के नाम पर B. गलवान घाटी में शहीद सैनिकों के नाम पर C. कानपूर में शहीद पुलिस कर्मियों के नाम पर D. पठान कोट में शहीद सैनिकों के नाम पर बताये Friends कौन सा आंसर होगा इसका इसका आंसर होगा B गलवान घाटी में शहीद सैनिकों के नाम पर हमारा पांचवा क्वेस्चन है महिला एशिया फुटबॉल 2022 किस देश में आयोजित की जाएगी A. भारत B. रूस C. जपान D. एंडोनेशिया बताएए फ्रेंड्स कौनसा आंसर होगा इसका इसका आंसर होगा A. भारत फ्रेंड्स अगर आप सभी को ये क्वेस्टन्स पसंद आ रहे हूं तो लाइक, शेर एंड सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू